हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं राजन चौधरी हाजिर हुआ हूं आपके लिए आज कुछ वैकेंसीज लेकर के। मेरे बहुत सारे भाई बहन दोस्त नौकरी चाहते हैं, पर होता क्या है हमारे साथ, हम जॉब इजीली कर नहीं पाते हैं। हमें मार्केट में जॉब नहीं मिलती है, हमें बहुत धक्के खाने पड़ते हैं और उसके बाद हम एक डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। हमेशा की तरह मैं ये बात आपसे जरूर शेयर करूंगा इस वीडियो में कि जो भी वैकेंसीज मैं आपको बताता हूं, इन वैकेंसीज में मैं किसी भी तरह का कोई भी चार्ज नहीं लेता हूं। मेरी ये वैकेंसीज बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहती हैं, ताकि मैं इस देश में से, इस समाज में से बेरोजगारी को खत्म करने में अपना एक अहम रोल अदा कर पाऊं। मेरी कोशिश रहती है कि सभी को कहीं ना कहीं रोजगार दिला पाऊं। मेरी कोशिश रहती है कि कोई भी मेरा भाई बहन दोस्त भूखा नहीं सोना चाहिए, उसको कहीं ना कहीं रोजगार जरूर मिलना चाहिए। और हमेशा की तरह आपसे एक बात मैं ये भी शेयर करता हूं कि प्लीज गलत कंसल्टेंट्स के चक्कर में मत फंसा करो। बहुत सारे आप भाई बहन दोस्त पांच पांच हजार दस दस हजार कंसल्टेंट्स को देकर के आ जाते हो एडवांस में, उसके बावजूद आपकी नौकरी नहीं लगती है। मेरे बहुत सारे भाई बहन दोस्त उस चक्कर में कंसल्टेंट्स के आगे पीछे घूमते हैं, उनके चक्कर मारते हैं, उनको कॉल्स करते हैं, उसके बावजूद उनकी नौकरी नहीं लगती है। और होता क्या है कि आपकी कॉल्स भी पिक नहीं की जाती हैं और लास्ट में हम एक डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। कई बार तो मेरे बहुत भाई बहनों दोस्तों के साथ एक गलत काम भी हो जाता है, उनके करियर के साथ खिलवाड़ किया जाता है, उनके करियर को बर्बाद किया जाता है। हम बनना अकाउंटेंट चाहते हैं, हमारी रेलेवेंसी अकाउंटेंट की होती है और बना हमें क्या दिया जाता है? रिसेप्शनिस्ट। हम बनना इंजीनियर चाहते हैं, हमारी रेलेवेंसी इंजीनियर की होती है और हमें बना क्या दिया जाता है? टेलीकॉलर। सो आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि आप वो करो जो आप करना चाहते हो, आप वो मत करो जो दुनिया आपसे कराना चाहती है। ये नहीं है कि आपको नौकरी नहीं मिल रही है तो आप कोई भी नौकरी कर लेंगे। जस्ट सबसे पहले अपना पैशन देखा करो, आपका जो पैशन है उसी की तरफ जाओ। अगर आप अपने पैशन को देखोगे तो आपको नौकरी जरूर मिलेगी और आपके मतलब की नौकरी जरूर मिलेगी। और हां, जो भी वैकेंसीज मैं आपको बताता हूं, अगर आपको लगता है आपने 5 दिन देखा, 10 दिन देखा, 15 दिन देखा, आपके मतलब का कुछ नहीं आ पा रहा है, तो आप एक काम जरूर किया कीजिए, मेरे इन वीडियोस में, मेरे इस चैनल पर और भी ऐसे वीडियोस होते हैं जो बिजनेस से रिलेटेड होते हैं। मेरी कोशिश रहती है कि आप लोगों के लिए बिजनेस से रिलेटेड वीडियोस भी बनाऊं। कई बार क्या होता है कि हमारे अंदर एक ऐसा पैशन होता है जिसको हम बाहर निकालना नहीं चाहते या हम निकाल ही नहीं पाते हैं। हम करना कुछ और चाहते हैं और कर कुछ और रहे होते हैं। कुछ लोग बिजनेस माइंडेड होते हैं, बने बिजनेस के लिए होते हैं, उसके बावजूद वो जॉब में जा रहे होते हैं।
मैं ऐसी रिसर्च करके, बुक्स पढ़ के ऐसे बिजनेस के बारे में बताता हूं जिसमें आप बिना इन्वेस्टमेंट के भी कारोबार कर सकते हैं या फिर लो इन्वेस्टमेंट के साथ भी कारोबार कर सकते हैं। तो आप उन वीडियोस को जरूर देखा कीजिए, हो सकता है आपके मतलब का कुछ निकल आए, हो सकता है आपका पैशन बाहर निकल आए। अब आपको क्या करना है, अगर आपको लगता है आपके मतलब की वैकेंसीज हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स के जरिए मेरे से इंफॉर्मेशन हासिल कीजिएगा। अगर आपको लगता है आपके मतलब की वैकेंसीज नहीं है तो प्लीज इन वैकेंसीज को आगे शेयर जरूर कर दिया करो। हो सकता है आपके शेयर से किसी भाई, किसी बहन, किसी दोस्त को रोजगार मिल जाए। हो सकता है आपके शेयर से किसी की जिंदगी बन जाए। हो सकता है आपके शेयर से किसी की जिंदगी बच जाए। हो सकता है आपके शेयर से कोई दो वक्त की रोटी का मुताज है तो उसको तीन वक्त की रोटी मिल जाए सिर्फ आपकी वजह से। सो प्लीज इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना, हो सकता है किसी की जिंदगी बना पाओ और आपको दुआ मिलेगी उसके बाद। और ये मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और आपको क्या करना है इन Jobs के लिए, मैं आपको फोन नंबर और ईमेल आईडी डायरेक्ट नहीं बता रहा हूं, क्योंकि कई बार कुछ लोग वीडियो मेरा ये पंद्रह दिन के बाद देखते हैं, पहली बार देखते हैं, महीने के बाद देखते हैं और इतने में ये जॉब फुल आउट हो जाती है और आप उस पर कॉल करते हो तो सामने वाली कंपनी इरिटेट भी हो सकती है। तो आपको लेटेस्ट वैकेंसीज के लिए क्या करना है, आपको मेरे Telegram number nine triple eight double three double zero six eight पर एक हेलो सेंड करनी है। आपने प्ले स्टोर में जाना है, प्ले स्टोर में जाने के बाद एक मोबाइल ऐप टेलीग्राम इंस्टॉल करनी है। इंस्टॉल करने के बाद आपने मेरा phone number nine triple eight double three double zero six eight share करना है। सिक्स एट सेव करने के बाद आपको मेरे टेलीग्राम पर हेलो सेंड करना है। जैसे ही हेलो सेंड करेंगे मेरी तरफ से आपको एक लिंक आएगा। लिंक आने के बाद आपको वैकेंसीज दिखनी स्टार्ट हो जाएंगी, जिनमें डायरेक्ट फोन नंबर्स होते हैं, डायरेक्ट ईमेल आईडीज भी होती हैं। और एक और बात, कई बार कुछ फोन नंबर्स हो सकता है गलत निकल आए, क्योंकि मेरे पास दूर दूर से फोन आते हैं, एम्प्लॉयर्स के फोन आते हैं, तो जैसी vacancy आती है तो मैं पोस्ट कर देता हूं। तो कई बार बाद में पता लगता है कि वो भी एक कंसल्टेंट था, और अगर कंसल्टेंट था और आप उनको कॉल करते हो और अगर आपसे पैसे मांगे जाते हैं तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि किसी भी तरह का कोई भी पैसा आपने advance में किसी को नहीं देना है। और आपसे एक और बात भी शेयर करूंगा, कुछ लोग मेरे नाम पर आपसे पैसे मांग सकते हैं, बट आपसे मैं सिर्फ एक ही बात की रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि मैं कभी भी Jobs के लिए, इन प्लेसमेंट्स के लिए किसी से भी किसी भी तरह का कोई भी advance या कोई भी लास्ट में पैसा, किसी भी तरह का कोई भी चार्ज मैं नहीं लेता हूं। मेरी ये वैकेंसीज बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहती है। मेरी ये vacancy सोसाइटी के लिए बिल्कुल एक सेवा रहती है। मैं किसी से कोई पैसा नहीं लेता हूं। जस्ट आप सबके लिए, मेरे भाइयों के लिए एक help रहती है। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं आज की vacancies.
ये रही। सो आज की वैकेंसीज रहेंगी Ahmedabad की। मेरे जो भी भाई बहन दोस्त Ahmedabad में रहते हैं उन सब के लिए आज की ऑप्शंस रहेंगी। Ahmedabad में हमें एक रियल एस्टेट कंपनी में एक फीमेल रिसेप्शनिस्ट चाहिए। फ्रेशर हो तो भी अप्लाई कर सकते हो, ग्रेजुएट हो तो भी अप्लाई कर सकते हो। नाइन टू सिक्स की आपकी जॉब रहेगी। सैलरी की बात करूं तो डिस्कस किया जाएगा इंटरव्यू के टाइम पर। आपके कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छे होने चाहिए। उसके बाद हमें एक कंपनी में एक सेफ्टी ऑफिसर चाहिए। आपको कम से कम छह महीने का एज अ सेफ्टी ऑफिसर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। टाइमिंग्स यहां पर फ्लेक्सिबल रहेंगी, शिफ्ट वाइज रहेंगी, मॉर्निंग की भी मिल सकती हैं और आपको इवनिंग की भी मिल सकती हैं। सैलरी यहां पर आपको थर्टीन थाउजेंड पर मंथ मिल जाएगी। उसके बाद एक एडवोकेट के अंडर हमें एक इंग्लिश स्टेनोग्राफर चाहिए जिसमें फोर्टी वर्ड्स पर मिनट की आपकी स्पीड होनी चाहिए। आपकी जो टाइमिंग्स रहेंगी नाइन टू फाइव की रहेंगी। सैलरी की बात करूं तो डिस्कस किया जाएगा इंटरव्यू के टाइम पर। आपके कम्युनिकेशन स्किल्स आपके बहुत अच्छे होने चाहिए। इवन that हमें एक कंपनी में एक चार्टर्ड अकाउंटेंट चाहिए। कम से कम आपको दो साल का एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट का एक्सपीरियंस होना चाहिए। टाइमिंग्स यहां पर फ्लेक्सिबल रहेंगी। सैलरी की बात करूं तो डिस्कस किया जाएगा इंटरव्यू के टाइम पर। उसके बाद हमें एक कंपनी में, एक फार्मा कंपनी में एक फार्मासिस्ट चाहिए। आपके पास कम से कम छह महीने का एक्सपीरियंस होना चाहिए। टाइमिंग्स की बात करूं तो डिस्कस किया जाएगा इंटरव्यू के टाइम पर। सैलरी यहां पर आपको एटीन थाउजेंड पर मंथ मिल जाएगी। उसके बाद हमें एक ऑफिस में ऑफिस एडमिनिस्ट्रेटर चाहिए जिसमें कम से कम आपके पास छह महीने का एक्सपीरियंस होना चाहिए। आपको स्टाफ को मैनेज करना है, आपको ऑफिस एसेट्स अच्छे से सुपरवाइज करने हैं, उनकी मेंटेनेंस देखनी है, आपको आईटी के साथ इंटरेक्ट होना है, फोन पर इंटरेक्ट होना है, आपको इनवॉइस जन, जनरेट करने होंगे, आपको परचेज ऑर्डर्स देखने होंगे, फॉलो अप्स लेना होगा पेमेंट्स का, आपको even that day to day जो भी एक्टिविटीज होती हैं आपने उनको हैंडल करना है। बेसिक एचआर एक्टिविटीज को भी आपने देखना है, बेसिक अकाउंटिंग्स भी आपने देखनी है। अगर मैं बात करूं एक, आपकी क्वालिफिकेशंस की तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में आपकी प्रोफिशिएंसी बहुत अच्छी होनी चाहिए, चाहे वो माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक है, चाहे वो एक्सेल है, चाहे वो वर्ड है, चाहे वो पावर पॉइंट है, अच्छी सी नॉलेज होनी चाहिए। उसके बाद आपके रिटन स्किल्स, आपके वर्बल स्किल्स बहुत अच्छे होने चाहिए, चाहे वो इंग्लिश में है चाहे वो हिंदी में है। उसके बाद आपकी मल्टी टास्क करने की एबिलिटी होनी चाहिए, ऑर्गेनाइज करने की एबिलिटी होनी चाहिए, प्रायोरिटी वर्क पर आपको काम करना होगा, डॉक्यूमेंटेशन स्किल्स आपके बहुत अच्छे होने चाहिए। उसके बाद हमें एक ऑफिस में एक क्लर्क चाहिए, फीमेल कैंडिडेट होना चाहिए, कम से कम आपके पास छह महीने का एक्सपीरियंस होना चाहिए। टाइमिंग्स की बात करूं तो यहां पर नाइन टू सिक्स की टाइमिंग्स रहेंगी। अगर मैं बात करूं सैलरीज की, सैलरीज यहां पर आपको एटीन थाउजेंड पर मंथ मिल जाएगी। All depends upon your capabilities, आपके कंप्यूटर स्किल्स बहुत अच्छे होने चाहिए। सो ये थी जी आज की कुछ वैकेंसीज Ahmedabad को लेकर के। मेरे जो भी भाई बहन दोस्त Ahmedabad में रहते हैं उन सब के लिए ये आज की ऑप्शंस थी। अगर आपको लगता है आपके मतलब की वैकेंसीज हैं तो आप कमेंट बॉक्स के जरिए मेरे से इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। अगर आपको लगता है आपके मतलब की वैकेंसीज नहीं है तो प्लीज इन वैकेंसीज को आगे शेयर करना मत भूलिएगा। हो सकता है आपके शेयर से किसी भाई, किसी बहन, किसी बेरोजगार को रोजगार मिल जाए। और अपने भाइयों के साथ, अपनी बहनों के साथ, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करो कि अगर किसी को जॉब चाहिए तो डिप्रेशन में नहीं जाना है। मैं बैठा हूं, आपकी पूरी कोशिश करूंगा, पूरी मदद करूंगा हेल्प करने की। मुझे मौका दीजिए आपके साथ रूबरू होने का, आपके लिए कुछ कर दिखाने का, ताकि मैं चैन की नींद रात को सो सकूं। जब आपके कमेंट आते हैं तो बड़ा मजा आता है देख करके कि सर सुसाइड करनी थी अब नहीं करूंगा, आज नौकरी लग गई, लिटरली बहुत प्यारी नींद आती है। तो ऐसा ही हमने कुछ करके दिखाना है। Thank you so much guys, मुस्कुराते रहिए आप।